बिमार दुन है च्या हुआ आपको बाबा? सारी जिंदगी वक्त से लड़ते गुजारती और अब ब्रेंट यूमर से लड़ना है यूमर है? आपरेशन का काग्य है लेकिन मुझे नहीं लगता कि मैं इसे बर्दाश कर सकूँ हूँ और मैं यह नहीं चाहता कि इसका किसी को भी पताश चले जितना जल्दी हो सके रोम से वापस आजाना क्योंकि आगे का कुछ पता नहीं आने वाले वक्त के लिए हम तयार रहने की जुरूरत है कारें अब तुम ही मेरी उमीद हो जानते हो ना अच्छा किया है हम मुची भी अच्छा लगजाएंगे इस तरह पहले ही था सब मामलाद इसी तरह ठीक होंगे यह क्या कर रहे हो तारिक तुम क्यों तखलीफ करते हो कासी खुछ लग रहे हो लेकिन खुशियां जादेर नहीं रह पा रहा है कभी एक कुछ भी हो सकता है हाँ जिन्दगी हर पल नए रंग दिखाती है मस्तकिल बदलने वाले ही इसका मुकाबला कर सकते है सोना है तुम आफिस चोड़ रहे हो अच्छी बात है खुशियों के नाम अच्छी में अच्छी बात है अच्छी बात है अच्छी बातंगी कम्प्लीट होगे डिजाइन्स जी दादाशान कल प्रेजन्ट करेंगे बहुत अच्छे शाबाज बेटा शक्रिया दादाशान अच्छा बई नूर सुनो मुझे एक शिकायत करनी है बहुत बड़ी शिकायत करनी है तुमसे क्या हो दादा हो ना क्या देखो तुमारी नानी मैंने रट लगाई हुई है अफ्यों जाने के लिए तारी आप जा रही है क्या हाँ मेरी बच्ची जाना तो है न अब जाहर है घर याद आ रहा होगा अच्छा है चली जाएं हम भी चलते हैं वहां जाके अपनी फैक्ट्रिया ही देख लेंगे बिल्कुल ठीक है बाबा नूर क्या हुआ मेरी जान नूर क्या हुआ किसी ने दिल दुखाया तेरा काश हम यहां होते ही नानी ना होते हम यहां हो नाहीं कुछ तो पता किसने दुख दिया है तुझे मैं अपने आपको खुद दुख दे रही हूं नानी खुद ही अपने आपको फरीब दे रही हू मैं जो जाएगी मुखबत हमारी देम्यार अब क्या हो गया तुम लोग तो बहुत खुश थी नहीं नानी नहीं मैं ही थी पे अकूफ नहीं समझा रहा मुझे कुछ पिया नानी आप ही बताए मुझे अमें क्या करो थोड़ा वक्त लगेगा मेरी बच्ची सब कुछ बेटा ठीक हो जाएगा इसता इसता नारी जा क्या वाके जा रही है तुम मुझे खुश लगी थी बेटा तुम ऐसे करोगी तो कैसे जाओंगी बताओ आप मुझे से प्यार करती है मुझे यकीन है काश कि मुझे उसके प्यार का भी यकीन आजा है लाओ मुझे दो तुमारे लिए ठीक नहीं इतना भारी उठाना अरे ये तो बहुत अलका है हाँ मैं घयर जरूरी चीजे साथ नहीं ले जारी तारिक अब चले रहे ले तो तारिक, मैं खुद चले जाओंगी क्या हो गया, मैं छोड़ देता हूँ क्यो इतना जोड दे रहे हो, छोड़ दो मुझे मेरे हाल पे ठीक है फिर, ठीक है तो फिर तुमको, ड्रैवर छोड़ देगा मैंने कैब मंगा ली है कि उसी में जाओंगी, ठीक है क्या आ सकती हो मैं, क्यों नहीं क्या हल है, ठीक हो, क्या कर रहे हो क्या करूंगी, पुरानी तस्वीरें देख रही है जोड़ी अच्छी है प्लीज ऐसा मत कहो नूर, यह तो बस माजी का एक हिस्सा है अपने दल से पूछो तो छोड़ो कोई और बात करते हैं न, अच्छा तुम यह बताओ कि क्या चल रहा है, आजकल कैसी है तुमारी लाइफ क्या करूँ समझ नहीं आ रहा कुछ पिनार यानि कुछ तो हुआ है, तुबताओ मुझे कुछ करते हैं इसके बारे मे उस दिन, तुमारे साथ जो गड़ी ली थी न, महमद के लिए हाँ वो बैरल के घर भूल आया था उसको नई या, सच कह रही हूँ बैरल के घर कब गया महमद एक रात काफी लेट आया था वो घर, हो सकता है उसी दिन गया हूँ लेकिन गया क्यो था जाहरे चाय तो नहीं पिने गया होगा न पिनार मेरा खैल है काम के लिए गया होगा नूर और किस ली जा सकता है खुदा के लिए पिनार तुम भी मुझसे वही कह रही हो काम के लिए गया था तो मुझसे क्यो चुपाया यानि उसने तुमसे जूट बोला है नहीं जूट तो नहीं बोला यानि ये नहीं कहा के नहीं गया और बताया भी नहीं जाने का मुझे नहीं पता पिनार चुपाना भी तो जूट होता है न उसका ख्याल है कि उसने कोई जूट नहीं कहा तुमसे तुम्हारी बात हुई है अस से उसने असल मसला तो नहीं बता है मुझे बस ऐसे ही कह रहा था क्या कहा बताओ ना रुक्यों कही यार वो समझता है कि तुम हर चीज़ को गलत समझती हो मतलब यानि तुम्हारी सोच बिलकुल अलग है उससे और तुम बहुत सी चीज़ों को बिलकुल उसकी तरह नहीं देखती मेहमद कोई प्राबलम है कुछ नहीं मेजान बॉर हो रहा हूं बस माओं को पता चल जा जाता है सब कुछ मुझे मैसूस हो रहा है नूर कहीं और जा रही है और तुम कहीं और जाहर है आप से कैसे चुप सकता है अगर तुम दोनों दो दिन हस बोल लो तुम्हें औरों की तरह खुश नहीं हो जाते हाँ, परिशान ना हो बेटा, तुम्हारे को जूर नहीं है जोर जबर्दस्ती करने से यही होता है मुझे पता था यह सब होगा लेकिन कह नहीं सके एक दूसरे के लिए तुम दोनों बने ही नहीं, है ना बेटा? क्या देख रहे हो? कुछ नहीं, वीरानी देख रहे हो इस तरह बेख क्यों कर रहे हो यह सवाल तो मुझसे अब भी कर रहे हो लूर क्या जानना चाहती है, खुल कर पूछो ना क्यों? मुझे क्या जरूरात है पूछने की, तुम खुद ही बता दो ना देखो नूर, मैंने तुमसे जूट नहीं बोला और यह कोई इतना बढ़ाने वाली बात नहीं है मगर उसके घर जाने का नहीं बताया सिर्फ यह कहा कि तुम हॉस्पिटल गए थे फॉपो से भी पूछा, लेकिन अधर भी नहीं थे तुम यानि तुम मेरी चासू सी कर रही है देखो उसने जो कुछ हुआ तुमने बताया नहीं मैं इसमें बताने वाली बात थी कौन सी? तुम्हारे लिए नहीं होगी लेकिन मेरे लिए थी नूर क्या हो रहा है? ऐसे क्यों चीख रही हो? बुरी बात है सब सो रहे हैं इतनी रात को क्या प्राब्लम हो गई है तुम्हें? तखल नहीं दे अम्या चलो कमरे में चलके बाप करते हैं किसी जंगल में नहीं रहते हैं तुम दोनों अच्छी खासी प्राब्लम खड़ी कर दी है तुमने नूर हाथ छोड़ो मेरा चली जाओंगी मैं नूर आइंदक किसी से भी मेरे बारे में कुछ भी मत नहीं दो तुम्हें कभी मुझसे जूट नहीं बोलना मैंने तुमसे कोई जूट नहीं पोला है जूट नहीं तो और क्या क्या समज़ते हो पागल हो में अब ऐक एक मिनट की खबर तुम्हें तुम्हें क्या होगा शेरफ क्यों रो रही हो कि तुम्हारे हाथ तो बहुत थंडे हो रहे हैं बाहिर गार्डन में मैं वाक के रही थी इजी हो जाओ क्या हो गया है आओ बैठो अब बता अब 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 यह कमीना तुम्हें छोड़ने जाया है हम दोनों साथ जा रहे हैं हमारे डिवोर्स हो जोड़ा है हमारी दस साल की शादी खत्म हो जो और तुम्हें जबात को एक्सेप्ट नहीं करते है वो लड़की बहुत जहरेली है कौन से लड़की कौन हो सकती है जाहर है नूर क्यों क्या किया उसने वो मेरे बेटे को मुझसे छेन रही है उसकी वज़ा से आवाजें आ रहे ही थी तो मैं चली गए मैंने देखा तो यह दोनों वहां लड़ रहे हैं महमत और नूर बिलकुल मैंने कहा मत लड़ो बच्चो अभी तो तुम दोनों ने इक दूसरे को समझना शुरू किया है तो उसने पतानी क्या कहा तो महमत चीखा कि आप बीच म मत आप बस यह बात थी शेरफ हां तो और क्या मैं तुम्हें बताना चाहता था लेकिन डर रहा था कि तुम गलत समझोगी हर चीज को गलत रंग दे देती हो उसकी कार में बैट किया तो तो तुमने पूरा दिन मूलट का है रखा उसकी घर चला गया तो देखो यह हुआ अगर क्यों आखर क्या जरुरत थे इसकी घर जाके काम करने की तुम्हें बास इस्तंबोल है यह हम दोनों कुलीक्स है देखो नूर अगर मैं उसके घर चला गया तो क्या क्यामत आगई इसमे पर्मिशन की जरुरत नहीं है मुझी किसी की अगर तुम यह जरा-जरा सी बात जर्न स्टैंड नहीं करूगी तो गजारा मुश्किल हो जाएगा प्यार करने का वादा तुम ही नहीं किया था ना महमत नहीं आहमत बस बहुत हो गया मैं अब इस लड़की को कबूल नहीं कर सकती बस करो शेरिफ अमारे बेटे ने तो कबूल कर लिया उसके इस घर में आ जाने के बाद क्या कुछ नहीं हो गया तुम्हारी बिमारी बिनार का मसला हो गया और अब गुल्षन यानी इन सब की उस भी वो तबाह कर देगे उस पे बहरोसा करके उसके हाथ में दे दिया ये काम देखते जाओ अब क्या होता है मैमद करियत तो है इस वक्त मुझे अंदर आने के लिए नहीं कहूँगे क्यों नहीं कहूँगे या राजो क्या मसला है कोई नहीं कोई मसला नहीं क्या ऐसी नहीं आ सकता मैं इस वक्त ऐसे रखता तो अच्छा ना यार पहले ही मूट खराब है वो तो दिखाई दे रहा है अगर क्यों खराब है ये समय नहीं आ रहा है अच्छा जड़ा कुछ पीने को लाकर दे रुचे फिर बाख कर दे ठीक है लाता हूं भी अच्छा इन पर दे दे देंगी राते, सारी जागते कैसे खुले आमें आजम से तोंको आजम से कैसा है किला मजबूर मैं चाहे अब ही हूँ मजबूर मैं तुम अपने लिगत ठीक हो लेकिन बाबी को नहीं समझा सके और उन्हें तुम्हारे आखरी अलफाज से बहुत तकलिफ पहुंचे तुम ठके वे हो, मेरी खाते बैठो मत कुछ नहीं कर सकते हो ऐसे ही हूँ मैं और वो वैसी ही फिर तो ये जगड़ा खतम नहीं होगा कभी एक काम कर उसे फोन कर और के नाश्टा बाहर करेंगे और देफने को भी साथ ले रहेगा वो सकता है इस तरह करने से शायद तुम दोनों के हलाद बेतर हो जाए नहीं यार उतो फोन ही नहीं उठा दी बहुत सिद्धी है ओके ठीक है मैं कॉल करता हूँ इतने सालों से मदोस थे हैं यार क्या इतना भी नहीं कर सकता हूँ हॉओ अरे क्या होगी यह त्याजी क्यों आ रही है क्या करूं यह कुछ छोटे हैं यह छोटे नहीं तुम बड़े हो गए फोन किया था नूर को किया था क्या है कि लगता नहीं मुझे नहां कर यार मैं कॉल करूं कि नू काफी अपसेट थी नूर आपसे नराज है क्या तुमने बताया क्यों बताओंगा मैं तुमें कैसे पताओ चला श्याथान मेरे पास यह जो मज़ेदा चिकन रूल है नहीं सारा खाजाओंगा और चाहिए तुमें दोश एक और दूँ याप याप दोश तुम्हें कुछ पताना है लेकिन उदास नहीं होना क्यूंकि मैं नहीं चाहती कि तुम कोई असर लो इस बात का मैं और बाबा अलग हो रहे हैं यानि अब वो या नहीं आएंगे अब मगर तुम उनसे मिल सकते हो हम अलग तो हो रहे हैं मगर वो तुमारे बाबा तो रहेंगे ना चलू ही खाओ नहीं खाओ मेरा अपना नाश्ता तो पूरा करो दो दोश अज कंप्री जाना है मितोची दादा बार बार कह रहे हैं कि तोचे जरा हमारे डिजाइनों को देख ले क्या हुआ तोचे मेरी फैमिली पसंद नहीं आई क्या बर्ड दादा बहुत अच्छे हैं मुझे अब उनसे जूट बोलते वे शरम आती है अब आज फिर मुझे टेक्स्टाइल डिजाइनर का रोल करना पड़ेगा यह हरकाप बहुत गलत है हाँ मैं जानता हूँ कि यह गलत बात है लेकिन अब तो कहदी है नहानी कोई मुनासिब वक देखके बता दूँगा उनको सच तुम क्यों नहीं बता रहे कि मैं मॉडल हूँ क्या मॉडलिंग बहुत बुरा काम है कोई नए बिलकुल नए लेकिन ये लेकिन तुम्हारा बहुत कुछ बता रहा है मुझे छोड़ो जाने दो बस चलते हैं मून खराब हो गया जाके फिल्म देखते हैं दुनिया की सबसे ज्यादा कॉमडी फिल्म भी इस लग कुछ नहीं कर सकती तुचे आ हाँ यार क्या हाँ एक जगह है तुचे जहां जाकर हर टेंशन खतम हो जाती है मेरा नहीं खिर ऐसी कोई जगह मिल सकती है हमें अगर मगर कुछ नहीं यार हम दोनों जारें वहाँ उधर हाँ हाँ कब तक आएंगे वो लोग एक घंटे बाद पस अब तो हो जाये तभी सुकून मिलेगा वह तो हो जाएगा लेकिन हमारे इस मीटिंग में जाना बहुत सब्सक्राइब है हाँ यह भी तो है हुम एमर हाँ मैं जब बी अच्छा सोचती हूं कुछ नकुछ बुरा ही होता इसलिए मैंने सोचा कि अपको सोचूंगी नहीं ताके बाद में कोई तकलीफ ना हो मुझह के यहाल है अरे बूल है अम्मी, ठीक है, क्या हुआ अम्मी, कुछ नहीं हुआ बेटा, अम्मी अब आपने मसला बना दिछका प्रेस, सही, दूसरे जो चाहें अपनी मर्जी से करें, मैं बात भी कुरू तो मसला है, अम्मी मसला क्या है, कुछ बताएंगी, मुझे तो कोई प्राब्लम नहीं, हो भी क सकती है, अम्मी लेट हो रहा हूँ, लेट ना हो तुम, जाओ आराम से, मेरी वज़ा से कभी लेट ना होना ओफिस से मेहमद, अरे बस करें, मुझे पर ही चड़ाई कर रहा है हर कोई, आप और्तों को समझाना ना मुंके नहीं, आज इस आगया मैं तो, बत्तमीज कहींगा पकी बात है, और तो कुछ नहीं चाहिए हाँ बिल्कुल, बहुत खालिया, अब तो फुल हो गई हूँ मैं भी बिल्कुल फुल हूँ, थोड़ी वॉक करने क्या हाँ जब से तुम से मिला हूँ, सब कुछ बदल गया है शायद इस उमर में ये बातें जेब नहीं देती, फिर भी तुम्हें बताना चाहता हूँ जैसे मैं हवा में उड़ता जा रहा हूँ बस, एक खलिश है दिल में, जो मुझे मुसलसल तंक कर रही है जैनब, मैंने तुम से एक जूट बोला है क्या जूट बोला? क्यों और किसलिए ये जूट बोला पता नहीं शायद ये अंदजा है नहीं था कि तुम से महबबत हो जाएगी मैं शादी शुदा हूँ क्या? सौरी वो बस महरान हो गई थी अंदजा प्लीज जैनब, असल में तो सौरी मुझे कहना चाहिए तुम्हें तुम जैसे मुखलिस दोस के साथ पता नहीं मैंने ये कैसे किया बस हो गया थोड़ी देर बैट जाएएँ यहां मुझे माफ कर दोगी काश अब सचना बताती कभी तु अच्छा होता यकीन करो सेनब अगर मुझे दोबारे जिन्दे की शुरू करने का मौका मिल जाए तो मेरी रोख तुम्हें ढूटेगी यह मैं दिल से कह रहा हूँ मुझे खौब ना दिखाई है मत मजबूरी है जब तल खकी के तेजदगी में जहर गोलने लगे तो इनसान खाबों में ही पना ढूंगता है अगर वो शैतान है तो मैं भी जहन्नम का दारोगा हूँ मैं सबक सिखा दूगा उसे हूँ प्रिया हूँ यह प्रिया यह जब तो मैं सब्सक्तित बाइब करें अच्वाँ प्रिया जब यह जब परिया प्रिया प्रिया खगए शुब झाईब झाल झाल कि देड़ लगे तो चीख मार देना लो डरनी की क्या बाद है मैं तो नहीं डर रही अच्छा है बस इंजॉय करो मैं नहीं डरती किसी चीज से बलकि जिन्दगी में नहीं डरी मैं कभी किसी चीज से और नहीं कभी डर की चीज़े मारी है अरे यारे मिरे टांबॉय को क्या हो गया बस बड़ बस वो देखा गूमने जारे हम क्या हो नर जायर वही से ले तो आये हम आजा प्यारे बीट तुम्हारा हमें यहां लाने का मतलब है कोई सीरिस बात करने शायद अल्ला रहमी करे हम पर सीरिस बात ही है हाँ अब धोड़ा एंदर घुमाओ अब उधर चाबा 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 चाहे मासा आ रहे ना तुम्हें जानती हो देफने ने मेरी जिन्दगी बदल दी है चीजों को किस तरह हैं इंडिल करते हैं उसने सिखाया मुझे मैंने फैसला कर लिया है पेनार दादा की ओफर खुबूर कर लूँगा अब शुरू कर दूँगा दुबारा से का जानती हो कहीं ने कहीं देफने ही इसकी वज़ा है मैं ये चाहता हूं कि वो मुझसे वो मुझसे दुनिया में सबसे ज्यादा प्यार कर नहीं जिन्दगी मिली मुझसे मुझे खुशी हो रही है सुनके लेकिन थोड़ी प्रॉबलम है कुछ अच्छ से दिन के टाइम तुम देख लो से फिर किसी अच्छे से डेकर में डाल देंगे उससे क्या है बहुत अच्छा हुआ कि ये बात निकल आई क्यूंके मैं खुद भी तुमसे बात ख्योंके मिद्गमत होने दोो तुम्हाँ लिए बहुत मुश्किल हो जाएगी और ये ना सिर्फ तुम्हारे लिए होगा बलके उसके लिए कि तुम्हें क्या कह रहे हो पीना फिरति दिवारे खड़ी कर दोगे हमारे बीच मैं ये क्या कह रहा हूं? तुम क्या कह रही है? तुमें क्यू समझ नहीं आ रही है मेरी बाद? इस बच्ची को कैसी शक्स की जरूरत है जिस पर वो भरोसा करें? और मुझ पर उसे भरोसा है. इस बच्ची की जिन्दगी से मैं जब ही जाओंगा जब, वो चाहेगी. अरे एक जुआरी में कैसे भरोसा कर सकती है? बताओ मुझे. जैसे शादी के बगर उसे दुनिया में लाने वाली माँ पर उसने भरोसा किया, उसी तरह मुझ पर करें. अपनी हद में रहो ओनर. क्यों हद में रहो? कौन है देफने का बाप? क्यों राज बना दिया ऐसा? बोल क्यों देफने का बाप आज बताना पड़ेगा तो. ओनर? बताओ. क्या तरे हो ये? क्यों नहीं बता रही हो मुझे? क्यों नहीं? या पिर यादी नहीं ये तुमको? दोश, अभी तक पढ़ रही हो बेटा? नाश्ता क्यों नहीं किया? जिवाब नहीं दोगे मम्मी को. आप वो फाइल देखें, आपको खुद पता चल जाएगा. ओ, सॉर्य. सॉर्य. आप आजाएं प्रीज. खुष्छाम्दी. आओ एमद, आओ. कहां थे? बस यही तह शरफ. क्या हुआ? महम्मद, उसने ऐसा दिल दुखाया है मेरा के बस. क्या किया उसने? पूरी रात घर पर नहीं था. कहा था ना लड़ाई हुई है दोनों में. सुबह आया, चीखा, चिलाया और फिर चला गया वो. सब लोग मेरे से क्यों आराज हो जाते हैं, बोलो. जाती हो तुम से ऐसा रवईया क्यों रखता है? क्योंकि तुम हमेशा सिर्फ अपनी ही बारे में सोचती है. तुम ये क्या कह रहे हुँ, ऐमद? मेरी भी कभी परवा नहीं कि तुमने है. सोचा तु बस, अपना बनाव सिंगार, अपनी ही परवा. तुमारी बला से कोई क्या महसूस कर रहा है, क्या चा रहा है? बस अपनी फीलिंग्स और अपनी जरूरियात का ख्याल रखती हो तुम. हम जैसी बिल्कुल नहीं रही तुम. हालांकि तुम खुद भी इसमें खुश नहीं हो शर्फ. तुम नहीं मसले इतने बड़ा लिये हैं के. तुम्हें ये जरा भी अंताजा है कि तुम क्या कह रहे हो एमर्ड? हर शक्स को खुद से दूर करती जा रही. जिसे नहीं रहना मेरे पास वो ना रहे. ठीक है जा रहा हूँ. कहा? कहा जा रहे हो तुम? तुम उसके साथ कैसे रहोगी जिसे किसी और से मोहबबत हो गई हो. बहुत एक्साइटेड हो रही हो मेहमर्ड. सबर करो एक्साइटमेंट लंच के लिए बचालो तुम. हो गया शरूँ. यह तो बवात अच्छा है. दो यह दिजाइनर ज़रूरू परचालों है. बहुत अच्छा है इस बचालों है. यह दिजाइन चेक करो. तो मुझे तो परसंदा है यह देखो. कलर कॉंबिनेशन भी बहुत खास है. पर मुझे तो परसंदा है यह देखो. कलर कॉंबिनेशन भी बहुत खास है. यह क्या है? इंपॉसिबल है. अब क्या करना चाहिए हमें? आउसम डिजाइन. एक्सी. वनफ कमाल के डिजाइन से सारे हैं. बिल्कुल नए है मार्केट के लिए. मुझसे यह सब परदाश नहीं हो रहा हूं. मैं चाह रही हूं. यह लांच तो उमीद से ज्यादा जबरदस रहा. हाँ सही कह रहे हैं. बस देख लिया तुमने? देख लिया. मेरा दिल चाहना था कि मैं चीख चीख के सब से कहूं कि यह मेरे डिजाइन्स हैं. क्या करेंगे अब हम? आफिस जाके देखते हैं कि क्या हूए? बरबाद हो गए हम बरबाद हो गए. मुझे पूरा यकीन है कि यह उसी का काम है. उसकी हिमत कैसी हुई यह सब करने की मुझे यकीन नहीं आ रहा. काश कि हमारे पास इतना टाइम होता कि हम उसे सबक सिखा सकते हैं. हाँ बिलकुल. उसे गलट डिजाइन्स देते और हम असली वाले खुद प्रेजन्स तो उसकी ऐसी तैसी हो जाती. तुम्हें एक बात बताओं एमर. यह सब कुछ मेहमत की वज़े से हुआ है. उसने बैरल को लाके हमारे सरों पर बिछा दिया. ओफिस में कमरे तक दे दिया उसे. और उसने आसानी से चुरा लिया. क्या होगी अनू? बिल्चस्पी हो कि तुम्हें इसमें? क्या है यह? तुम्हारी अजीज बिसनेस पार्टनर ने मेरे डिसाइन चुराकर किसी और को देती है. खुश हो ना अब तुम? तुम्हारी अजीज आसे चुम्हारी अजीज अनू? झाल झाल